दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि पैन कार्ड को आधार कार्ड से कैसे लिंक करना है, इसका लेटेस्ट प्रोसेस क्या है। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। पैन को आधार से लिंक करने की लास्ट डेट करीब आ चुकी है, इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक। अगर आप अपने पैन कार्ड में आधार से लिंक नहीं करते हैं तो जो आपका पैन कार्ड है निष्क्रिय हो जाएगा, आप इसे कहीं भी इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो पैन कार्ड को आधार से लिंक करने का लेटेस्ट प्रोसेस बताने वाला हूं, क्योंकि पोर्टल में कुछ बदलाव हुए हैं। उसके बाद अब नए प्रोसेस से कैसे आपको अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक करना है आपको लाइव दिखाने वाला हूं। इसी के साथ किन किन लोगों को एक हज़ार का पेमेंट करने की ज़रूरत है और किन लोगों को एक हज़ार रुपये पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, इस वीडियो में मैं डिटेल में बताने वाला हूं। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। मैं इसमें लाइव प्रोसेस आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे चेक करेंगे कि आपके पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक है या नहीं, और अगर लिंक करना है तो पूरा प्रोसेस मैं लिंक करके इसमें लाइव दिखाने वाला हूं। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले हम यहाँ से चेक कर लेते हैं कि हमारे पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक है या नहीं है। उसके लिए लिंक आधार स्टेटस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। तो सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, जो हमारा पैन कार्ड नंबर है, पैन कार्ड नंबर इसमें फिल कर देना है। उसके बाद जो आधार नंबर है, आधार नंबर इसमें फिल कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर view link Aadhaar status simply इसी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं PAN not linked with Aadhaar, please click on link Aadhaar. यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपका कुछ इस प्रकार से लिख कर आ जाता है तो आपके पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक नहीं है। अब आपको अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक करने की ज़रूरत है। और यहाँ पर मैं एक स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ, आप देख सकते हैं अगर आपके पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक रहेगा तो कुछ इस प्रकार से लिंकेड आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप यहाँ से देख लें, अगर आपका लिंक है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, अगर आपका लिंक नहीं है तो आपको इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर लिंक आधार पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लिंक आधार पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन स्टेप में बताया गया है कि तीन स्टेप में हमारे पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक किया जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर फीस बताया गया है कि एक हज़ार रुपये फीस लगने वाली है हमें अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करने के लिए। उसके बाद आप यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। यहाँ पर मैं सबसे पहले ये बता देता हूँ कि किन लोगों को पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक करने पर फीस देनी है, किन लोगों को यहाँ पर एक हज़ार रुपये का पेमेंट करना है या नहीं करना है, वो मैं सबसे पहले आपको क्लियर यहाँ से कर देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं नोट में बताया गया है कि अगर आप एन आर आई हैं तो आपको अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद सेकेंड नंबर पर आप देखेंगे not a citizen of India. अगर आप इंडिया के बाहर के हैं तब भी आपको अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। और यदि आपका एज अस्सी ईयर हो गया है, अगर आप अस्सी साल से ऊपर के हो गए हैं तब भी आपको अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आप इस स्टेट से बिलोंग करते हैं जैसे आसाम, मेघालय, जम्मू एंड कश्मीर, तब भी आपको अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक भी रुपए देने की ज़रूरत नहीं है। और इस क्राइटेरिया में आप नहीं आते हैं तो आपको अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करना है। उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर पैन नंबर को फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर को फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको वैलिडेट पर सिंपली क्लिक कर देना है। ये आप वैलिडेट पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक हज़ार रुपये पे करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर continue to pay through e pay tax, simply आपको इसी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। आपको इसमें अपने मोबाइल नंबर को फिल कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी भेज दिया गया है। तो आपको इसमें ओ टी पी को फिल कर लेना है। ओ टी पी फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा, मैं इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाला हूं। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। जो आपका पैन नंबर है, पैन नंबर यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है और जो आपके पैन नंबर पर नेम है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। आप ऊपर में देख सकते हैं you have successfully verify through mobile number O T P से जो आपका वेरीफाई हो गया है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद ई पे टैक्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। जो आपका पैन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर इनकम टैक्स पर आपको यहाँ से इसी पर यहाँ पर प्रोसीड पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं असेसमेंट यहाँ पर ईयर आपको जो लेटेस्ट ईयर है यहाँ पर तेईस चौबीस वही आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर पेमेंट मोड आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही पेमेंट मोड आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ से आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर ऊपर में ही अदर रिसिप्ट पाँच सौ वाला ऑप्शन यही आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर सिंपली आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद हमें पेमेंट करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है, सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर आ जाता है। आप देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं पहले इसमें फिल करना पड़ता था, लेकिन यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाता है कि हमें एक हज़ार रुपये पे करना है। तो उसके लिए यहाँ पर हमें कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर हमें पेमेंट करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर net banking, debit card, payment gateway का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। तो आप जिस भी प्रकार से यहाँ से पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे हम लोग यहाँ पर पेमेंट गेटवे पर ऑप्शन पर आ जाते हैं। यहाँ पर आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग केनरा बैंक को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं आपके सामने अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं एक हज़ार रुपये पे करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर सिंपली पे नाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पे नाउ पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन कुछ दिया रहता है, अगर आप चाहें तो इसको रीड कर सकते हैं। और उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। यहाँ पर नीचे आने के बाद I agree the term and condition, यहाँ पर आपको I agree पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सबमिट टू बैंक पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर पेमेंट पे करने के लिए ऑप्शन आ जाता है। अगर आप यहाँ से क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं या डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं, या आप नेट बैंकिंग के थ्रू करना चाहते हैं या आप यू पी आई के थ्रू करना चाहते हैं, आप जिस भी प्रकार से करना चाहते हैं आपको यहाँ से पेमेंट कर देना है। तो हम यहाँ से डेबिट कार्ड से करने वाले हैं, तो यहाँ पर डेबिट कार्ड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कार्ड नंबर फिल कर देना है, एक्सपायरी डेट फिल कर देना है, सी वी वी नंबर फिल कर देना है और जो कार्ड पर नेम है वो नेम आपको इसमें फिल करके प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर देख सकते हैं प्रोसेस हो रहा है। जो भी आपके बैंक में मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओ टी पी भेज दिया गया है, तो आपको इसमें ओ टी पी को फिल कर लेना है। उसके बाद ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हैं एक हज़ार रुपये आपको देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद पे करने के लिए मेक पेमेंट पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने अगला इंटरफेस आ जाता है, the challan payment is successfully. जो एक हज़ार रुपये का पेमेंट था हमने यहाँ पर सक्सेसफुली कर दिया है, सक्सेसफुल यहाँ पर पेमेंट पे कर दिया है। यहाँ पर अगर आप रिसिप्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर डाउनलोड रिसिप्ट पर क्लिक करके यहाँ से रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आप पेमेंट किए हुए यहाँ पर पूरा डिटेल आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब हमें इतना करने के बाद हम पैन कार्ड को लिंक करने के जो पहला स्टेप है, पहला स्टेप हमने पूरा कर लिया है। अब यहाँ पर हमें चार से पाँच दिन का वेट करना है। उसके बाद आपको पोर्टल पर दोबारा आकर के चेक करना है हमारा पेमेंट पोर्टल पर अपडेट हो गया है या नहीं हुआ है। होम पेज पर आ जाना है। अब आपको यहाँ पर लिंक आधार पर सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है।
यहाँ पर जो आपका पैन नंबर है, पैन नंबर आपको फिल कर देना है। उसके बाद आपको आधार नंबर को फिल कर देना है। उसके बाद आपको वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, फिर से आपके सामने वही ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर बताया गया है कि जब आप पेमेंट को पे कर देंगे उसके बाद चार से पाँच दिन का वेट करना है। उसके बाद आपका जो अमाउंट है, जो आप अमाउंट पे किए रहेंगे वो पोर्टल पर अपडेट हो जाएगा। जो अभी ये मैसेज शो हो रहा है वो मैसेज नहीं शो होगा। यहाँ पर देख सकते हैं payment detail not found for this pan. यहाँ पर अभी बता रहा है कि आप पेमेंट नहीं किए हुए, तो आपको यहाँ से चार से पाँच दिन का वेट करना है। उसके बाद आपका यहाँ पर अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाएगा। अभी जस्ट हमने पेमेंट किया इसलिए यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है कि हमें चार से पाँच दिन का वेट करना है। उसके बाद पोर्टल पर अपडेट हो जाएगा, तो आपको चार से पाँच दिन का वेट करना है। चार से पाँच दिन का वेट करने के बाद फिर से आप जैसे ही होम पेज पर आएंगे, होम पेज पर आने के बाद यहाँ पर लिंक आधार पर आप क्लिक करेंगे। लिंक आधार पर क्लिक करने के बाद उसके बाद जो आपका पैन नंबर है, पैन नंबर आप यहाँ पर फिल करेंगे, आधार नंबर आप यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर जो वैलिडेट पर क्लिक करेंगे, तो मैं यहाँ पर अभी स्क्रीनशॉट लगा दे रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी अभी यहाँ पर पेमेंट पे किया है, इसलिए यहाँ पर हमारा शो नहीं कर रहा। हमने पहले का यहाँ पर पेमेंट एक किया हुआ था वो शो कर रहा, तो उसका मैं एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर लगा के आपको दिखा देता हूँ कि कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जो आप पेमेंट किए रहेंगे वो टोटल आपको यहाँ पर डिटेल यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो आपका पैन पर नेम है, पैन कार्ड पर नेम है, वही नेम आपको इसमें फिल कर देना है। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर फिल कर देना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको लिंक आधार पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लिंक आधार पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद आपके पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक हो जाएगा। चार से पाँच घंटा वेट करने के बाद आप जैसे ही वहाँ पर फिर से आप स्टेटस को अपने चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि your pan, यहाँ पर पैन नंबर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, is already linked to given Aadhaar. आपके पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक हो जाएगा और आपको इसी प्रकार से देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे ही आपका पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक हो जाएगा उसके बाद अब आपको टेंशन नहीं लेना है। आप जैसे पहले यूज कर रहे थे अपने पैन कार्ड को उसी प्रकार से आप आगे भी यूज कर पाएंगे। आपको किसी भी प्रकार की रुकावट देखने के लिए नहीं मिलेगी। कार्ड में आधार कार्ड को कैसे लिंक करना है मैंने पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बता दिया है। तो अगर आप समझ गए होंगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही जेन्युइन कंटेंट आपके लिए लाते रहते हैं ताकि सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।